हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर कोई SC ST act के तहत झूठी FIR दर्ज करा देता है आपके खिलाफ तो आप खुद का बचाव कैसे कर सकते हैं। देखिए, किसी भी टाइप की कोई भी FIR सही, अगर वो झूठी है, आई मीन किसी भी टाइप की कोई भी FIR है, उसमें दो तरीके के सेक्शन ज़्यादातर ऐड होते हैं। एक तो SC ST act उसमें इन्वॉल्व होगा, ठीक है, और दूसरा जो भी उसने कृत्य किया है, कार्य किया है, तो वो किस सेक्शन के अंदर आता है, आईपीसी के तहत है, किस एक्ट के तहत है, उसके सेक्शन भी ऐड होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर यह है कि हमें ये देखना होता है कि जो SC ST act है उसको छोड़ करके जो और सेक्शन हैं वो बेलेबल ऑफेंस हैं या फिर नॉन बेलेबल ऑफेंस हैं, मतलब कि जमानती अपराध हैं या फिर गैर जमानती अपराध हैं। अगर SC ST act के जो सेक्शन है उनको छोड़ करके जो भी उसमें सेक्शन लगा हुआ है, अगर वो बेलेबल ऑफेंस है तो आप थाने जाएं, पुलिस से बात करें, पुलिस को बताएं कि ये झूठा है। कभी-कभी ऐसा होता है कि जो SC ST act के तहत जो इस कैटेगरी के जो लोग हैं, जो SC ST category में आते हैं, जो कास्ट इसमें आती हैं, उनके लोगों को मोहरा बनाया जाता है। मतलब कि सारे लोग नहीं, कुछ लोग तो स्वाभिमानी होते हैं, पैसे के लिए नहीं आते, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो उन्हें 2-3 हज़ार रुपये की भी अगर उन्हें हेल्प कर दी जाए या उन्हें 2-3 हज़ार रुपये मिल जाएँ तो किसी को भी फंसाने के लिए वो तैयार हो जाते हैं, कुछ भी उनसे करवा लीजिए। मतलब कि समझ में आ रहा है, मतलब कि कुछ लोग ऐसे भी हैं कि ज़रा सा फ़ायदा मिलने के लिए या कोई उनको पैसे दे दे, बोल दे कि भाई तू इसमें अपना नाम नहीं बोल देना कि हाँ मेरे साथ हुआ। तो इस तरह से देखा जाता है कि लोग इनको हथियार बनाते हैं, मोहरा बनाते हैं और अपना उल्लू सीधा करते हैं, लोगों पे केस करते हैं, दूसरे को नीचा दिखाने के लिए, दूसरों को झुकाने के लिए। तो ये एक अलग बात है। लेकिन अगर ऐसा कोई मैटर है और मामला और जो सेक्शन लगा हुआ है, जो आईपीसी का सेक्शन है, जो SC ST act को छोड़ करके जो भी सेक्शन लगा हुआ है, बेलेबल ऑफेंस है, नॉन बेलेबल ऑफेंस है, जो इस तरह के मामले की जो जांच होती है वो D A, D S P rank का अधिकारी करता है। तो जो भी उसका जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर होता है उसको आप जो है सारी बात बताएंगे, समझाएंगे। अगर उसको समझ में आता है तो वो उस मामले में एफआईआर लगा देगा, ठीक है। जब उससे कोई मैटर है ही नहीं तो ऐसे मामले क्या होता है, उसमें फाइनल रिपोर्ट के रूप में एफआईआर लग जाती है। अगर जो अपराध हुआ है या फिर जिसके लिए FIR दर्ज कराई गई है और जो भी SC ST act का सेक्शन हटा करके जो भी सेक्शन ऐड किए गए हैं उसमें अगर 5 वर्ष से अधिक की सज़ा है, जो नॉन बेलेबल ऑफेंस भी है, तो उस मामले में अगर आप थाने जाएंगे कन्वेंस करने के लिए तो पुलिस आपको गिरफ्तार कर लेगी। तो बेहतर ये है कि अगर ऐसा कोई सेक्शन है उसमें SC ST act के सेक्शनों को छोड़ करके जिसमें 5 वर्ष से अधिक की सज़ा हो, तो ऐसे मामले में आप थाने में जा कर के अपनी एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई कीजिए।
वहाँ से अगर आपकी सेशन कोर्ट से खारिज होती है, SC ST court से खारिज होती है, तो आपको हाई कोर्ट से एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई कर देना चाहिए। और अब देखा जा रहा है ज़्यादातर मामलों में एंटीसिपेटरी बेल मिल जाती है, क्योंकि ये भी देखा गया है लगभग 15 से 20 परसेंट जो SC ST के जो केस होते हैं वो फेक होते हैं, झूठे होते हैं, लोगों को मोहरा बनाया जाता है। अब आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता दूँ, अगर आपके खिलाफ किसी भी प्रकार की कोई छोटी ऐसी FIR दर्ज हो रही है जो S C S T act के तहत है, मारपीट की, गाली गलौज की, जान से मारने की धमकी की, ठीक है, तीन सौ तेईस की, अमूमन जो मारपीट, गाली गलौज, जान से मारने की धमकी, तमाम तरह के चार सौ बावन इस टाइप के जो भी केस होते हैं, तो उस मामले में क्या है कि पुलिस आपको इसलिए गिरफ्तार नहीं करेगी क्योंकि ये मामला S C S T act से रिलेटेड है, ठीक है। पुलिस को इस मामले में तो आपको गिरफ्तार करके जेल भेजने का तो अधिकार है ही नहीं, ठीक है। तो अगर SC ST act के तहत इस कोई भी छोटे मोटे मामले में कोई भी आपके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज हो रही है तो आप जा कर के थाने में बात कर सकते हैं, पुलिस को कन्विंस कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि पुलिस रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है, या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि पुलिस परमिशन लेने के लिए जा रही है आपको गिरफ्तार करने के लिए और एविडेंस भी आपके खिलाफ मौजूद है, ठीक है, तो आपको किसी चीज़ का वेट नहीं करना। सबसे पहले FIR दर्ज हो जाए तो सबसे पहले आपको एंटीसिपेटरी बेल करानी चाहिए। अगर एंटीसिपेटरी बेल आपको सेशन कोर्ट से मिल जाती है तो वेरी गुड, अगर नहीं मिलती है तो सीधा हाई कोर्ट जाएं और अपनी एंटीसिपेटरी बेल कराएं, ठीक है, तभी आप बच सकते हैं। और उसके बाद कोर्ट में अगर चार्जशीट दाखिल हो जाती है तो आगे जो कार्रवाई होगी बिल्कुल वैसे ही होगी जैसे कि नॉर्मल केसों की होती है, मतलब कि साठ दिनों के अंदर कोर्ट में चार्जशीट दाखिल हो जाती है। उसके बाद अगर आपसे कहा जाता है आप एंटीसिपेटरी बेल पे हैं तो मे भी हो सकता है कि रेगुलर बेल की ज़रूरत ना पड़े। अब बात करते हैं कि कब police S C S T act लगने के बाद भी बिना परमिशन के आपको गिरफ्तार कर सकती है, कोई परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे मामले में आपको बता दूं कि जैसे कि मान लीजिए कि आ, कोई पॉस्को से रिलेटेड मैटर हो, S C S T act लगा हो, ठीक है, कोई तीन सौ छब्बीस से रिलेटेड मैटर हो, किसी का आपने किसी का अंग भंग कर दिया हो या फिर इस सेक्शन में आपके खिलाफ FIR दर्ज हुई हो, तो पुलिस आ, मतलब कि बिना किसी की परमिशन लिए, मतलब कि उसे मजिस्ट्रेट की या फिर एस पी या एस एस पी की परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है, पुलिस को इन सेक्शनों में आपको गिरफ्तार करने का अधिकार है। इस तरह के मामले में सबसे पहले आपको एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई करना चाहिए। इस तरह के मामले में अपने सेशन कोर्ट जो S C S T court है वहाँ से आपको एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई करना चाहिए, नहीं तो आपको हाई कोर्ट जाना चाहिए, हाई कोर्ट से एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई कर देना चाहिए। यही कुछ तरीके हैं जिससे आप गिरफ्तारी से बच सकते हैं और केस में अपनी पैरवी कर सकते हैं। नहीं तो फिर वही तरीका होता है कि अगर आपने अपराध किया है तो पुलिस आपको गिरफ्तार करेगी, एंटीसिपेटरी बेल मंजूर नहीं होती है तो पुलिस आपको गिरफ्तार करेगी और आपको जेल भेजेगी। तो उसके बाद जो है फिर आप ज़मानत कराते हैं और फिर जो है ज़मानत कराने के बाद फिर केस की जो कार्रवाई है वो आगे बढ़ती है। अगर ज़मानत नहीं होती है तो फिर आपको जेल से तलब किया जाता है।
और चार्ज बनता है, प्रोसिक्यूशन एविडेंस शुरू हो जाता है, फिर जो है गवाही सवाई सारा कुछ कंप्लीट होके 313 का बयान होता है। तो ये कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं। सो गाइस, ये था पूरा video. I hope you like this video. Video पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।